हे दोस्तों मैं मैं किमन सारी एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हैं मैं फ्रेंस आज कि इस वीडियो में हम लेके आए हैं कैच्छा दस्वी वालों के लिए संस्कीत का BBI सब्जेक्टिव कोश्चन जो कि आपके मेटी बोर जाम के लिए काफी इंपोड से गए हैं और आपके भी मेटी एक्जाम में पूशी जा सकते हैं तो चली फ्रेंस बिना समय गवाएं पहला कोश्चन को देख लेते हैं इससे पहले आप से बता दें कि आप चाहते हैं कि एक सब्जेक्टिव कोश्चन का पीडिये फ्री में डाउनलोड करने के लिए तो चले हमाँ सभी को पहला कोशन दिखा देते हैं घिए दोस्तों पहला कि नीटी असलोकाइं नराधम के लक्षणों को लिखें चले हमाँ से बता देते हैं काफी शिंप्धनी की सिसकाय अंस जैर कि नीच मनिस का अभिप्रायः नीम्रिजाति ुमस्रेने वाले से नहीं है पहुताया गया है कि नीच मनुष्ट का भी प्रायः निम्र जाती में जन्व लेने वालों से नहीं है। सत्य और असत्य कर्मों के सलंग्न रहने वाला मनुष्ट की स्रेणी में नहीं आता है। जो बिना बुलाए किसी के सभा में परवेश करता है। बिना पुछे कुछ बोलता है ना बिस्वास करने वाला पे भी वो अधीक बिस्वास करता है। ऐसे बेक्ती को ही मूठ चेटा नराधम यानी नीच के स्रेणी में रखा जाता है। इसके बाद में अगला जो स्वाल है मारा कुछ मद्दू में कि महान लोग संसार रूपी सावर को कैसे पार करते हैं। है दोस्तों तो कोचन का बिल्कूर सही जबाब लिखेंगे आप कि स्वेतास्वर उपनिशद में ग्यानी लोग तथा अग्यानिक लोग में अंतरस्वर्ष करते हुए महरसी बेदव्यास कहते हैं कि अग्यानी लोग और ग्यानी लोग अंतकास तथा परकास्वरूप होते हैं। कि महान लोग इसे समझ कर मिर्टू को पार कर जाते हैं कि व की संसार रूपी सागर को पार करने का इससे बढ़कर इससे अच्छा कोई प्मार्ग नहीं है। है दोस्तों अगला स्वाल है कुसमाच चार में कि महात्मा बूध के अनुसार वैर की सांती कैसे संभव हो है तो महात्मा बूध की द्वारा वैर की जो सांती है वो कैसे संभव हो सकती है तो कोशन का बिलकुर सही जबाव लिखेंगे आप कि महात्मा बूध के अनुसार वैर संभव सकती है उसके बाद में अगला स्वाल है मारा कुश्माइब पांच में कि बेदांग संख्या में कितने है आज सबी को बता दें कि बेद जो होते हैं बेद चार परकार के होते हैं वहीं पे हम लोग बात करते हैं बेदांग के बारे में तो बेदांग जो होते हैं बेद कशा उच्छा ऊच्यालन परक्रिया का ग्यान कराती है ब्याकरन वर्ण सब्द वागित्यादी का अध्यान करता है यानि हमें ग्यान दिलाता निरुक्त का कार्ड वे बेद के अर्थ का बोध कराना है चंद का सूत्र इक ग्यांथ है जो अती वे लिए जो अतीसी के लिए एक परकार का ग्रंथ है अगला जो स्वाल है कि स्वामी द्यानंद सरस्वती ने सिक्षा विवस्ता का वर्णन करे यानि स्वामी द्यानंद सरस्वती का जो सिक्षा विवस्ता थी उसके बारे में आज सभी क्या जानते हैं वही इस कोशन में आज सभी को लिखना होगा तो कोशन का बिल्कुश सही जबाव लिखेंगे कि आपकी स्वामी द्यानंद सरस्वती ने अपनी सिक्षा से अभी प्रेरित होकर समाज में नई सिक्षा परणाली को प्रतसाहित किया यानि बेक्सित किया आप शे मिता दें कि वैदिक साहित्य के साथ-साथ पाश्यताप पर विज्ञान शिक्षा को अवश्यक मानते हुए नई सिक्षा प्रारंब की यानि नई सिक्षा निती की सुरवात की किसने तो स्वामी द्यानंद सरस्वती ने उन्होंने अपनी सिक्षा में इस्त्री सिक्षा, छुगाचूत, बाल बिवा और कर्म कांड को निशेद किया यानि रोक किया अब एक पर फीसे समझ लेजे कि स्वामी द्यानंद अपनी सिक्षा से अभी प्रेरीत होकर समाज में नई सिक्षा परनाली को प्रसाहित किया यानि बिक्षित किया यानि उसे बढ़ावा दिया वैदिक साहित के सांथ साथ पास्चात विग्यान सिक्षा को अवस्यक मानते हुए उन्होंने नई शिक्षा परणाली यानि नई शिक्षा विवास्ता की सुर्वात की यानि आरम्ज की उन्होंने अपनी शिक्षा में इस्त्री शिक्षा यानि इस्त्रियों के लिए आउरतों के लिए शिक्षा छुगा छुट पहले का होगा था कि स्वामे दैनंद सरोषटी के जो उसे में काल चर रहे थे उसे में छुआ छुद बहुत ज़ादा बढ़ गया था एक लोग दूसरे लोग को अपने से नीश मानते थे उसे छुआ छुद करते थे वो सख़ाद में बाल बिया याने उस पर रोकिया। एगला जो स्वाल है भास महीमा पाठ से लिए बोला गया है कि भास महीमा पाठ के आधार पर भारतीय मुलियों की विश्शेचाओं पर परकाश डाले। भारत महिमा जो पाठ है उसके माध्यम से आज सभी को भारतिये मुल्यों की विश्यस्ताओं को परकाश डालना है कोशन का बिलकुर सही बाब लिखेंगे आप कि भारत का प्रकृतिक संदर्व स्वर्ग सा है भारत का जो प्रकृति वातवरन है न वो स्वर्ग के जैसा है यह देवताओं रिष्यो यो महापुरूषों की आतरन भूमी है यह जो भारत्रना जो अजन भूमी है न गर देवताओं तथा रिष्यो के साहँ देवताओं का वंड़नकी तदेखने और सबी को मिलेगा आप से बता दें कि भूमी पर आतित होने वाला मनुष से निश्चत निश्चे ही धन्ने होता है जो भी इनसान भारत के जन्म भूमी पर आता है यानि जन्म लेता है वह मनुष निश्चे ही धन्ने मनुष होता है यानि भागेसाली मनुष होता है हमारी भारत भूमी विशाल राम में रूपा और कल्यान प्रद है हमारी जो भारत की भूमी है वो विशाल है यानि बहुत ही बड़ी है उसके बाद में कल्यान प्रद है यानि सभी को लिए सुक्षान्ती प्रयुक्त है उसके बाद में आप से भी लिखेंगे आत्यांत सोभनी और संसार क गौरो भारत हम सबों के द्वारा सर्दायों पूजनिये हैं यानि हम सबों के द्वारा हमेशा पूजनिये हैं कौन तो भारत की भूमी या जाती धर्म के भेदों को भुला कर एकता एम सहिश्णता का पाड़ पढ़ाती है हमार जो भारत की जन भूमी है वो एक दुस्रे से चुद को मिटाती है जाती भेदबाव सहस्कीती तर्था धर्म को भेदबाव को मिटा कर सभी को एक सांत रहने खाने पीने और एक सांत सहस्कीती में अपने आप में रहने की एक एकता की भावना पैदा करती है कौन तो हमारी भारत की मिट्टी यानी भूमी हम भारतिये सदर करते हैं वसुधाय कटूंबकम अर्थाथ संपुन प्रित्वी ही हमारा संपुन संसार है तो आज सबी से अबजेक्टिव स्वाल में ही पूछा जा सकता है कि वसुधाय कटूंबकम का क्या अर्थ होता है आप से बता दें कि वसुधाय का मतलब होता है संपुन प्रित्वी हम विमारा संपुन संसार है अर्थात वसुद्हय कटुंबकम अगला जो स्वाल है बुला गया है कि दामोदर गुप्त ने पाटना के संबंध में क्या लिखा है आप से बता दें कि कभी जो दामोदर गुप्त के अनुसार पाटना के बारे में वो कहते हैं कि पाटना एक अगर प्रित्री पर बसे नगरों में स्रेष्ट है प्रित्री में जितना भी नगर बसे हुए है उन सभी में सबसे स्रेष्ट नगर दामोदर गुप्त के अनुसार कौन सा है तो पाटली पुत्र है यानि पटना है आकिर दामोदर गुप्त को क्यों लगता है कि पाटना आउसे बता दें कि यहां सरस्वती के वंसज यानि बिदवान लोग बशते हैं, कहां तो पटना में, आउसे बता दें कि कभी ने इस महा नगर की तूलना इंद्र की भरी पूरी नागरी से की है, इंद्र की जो भरी पूरी जो नगरी है ना उसी के तूलना दामोधर गुप प्रित्वी का सबसे बड़ा सरोस्त्रेट नगर और यहां पे सबसे खाचियत का है कि यहां पे बिदवान लोग बच्ते हैं अर्थात रहते हैं उसके बाद में आज सीवी को तो मानू हुआ कि पाटना में एक कौमोदी महसाओ मनाया जाता है ठीक है तो आज सीवी से इस स्वाल पुछा जा सकता है कि पाटना में कौमोदी महसाओ कौब मनाया जाता था ठीक है यह अबजेक्टी भी बनता है और यह सब्जेक्टी कोशन आ बड़ी धूम-धाम से मनाया जाता था एक पर फीची समझ लेजिए कि पाठना में यानि पाठणी पुद्र में सरदकाल में कौमोदी महसो बड़ी धूम-धाम से मनाया जाता था सभी नगरवास्षी आनंद मगन हो जाते थे इस हमारों का विश्चे से प्रचलाइन गुप् कामोदी महसो कैसे मनाया जाता था तो बहुत ही धूम-धाम से मनाया जाता था सभी नगरवास्षी आनंद मगन हो जाते थे खुबी खुशी अपना मनाते थे इस हमारों का विश्चेस प्रचलाइन गुप्दवर्स के संसनकाल से चलता आ रहा था और आज कर जिस तरीके से गुर्गा पुजा मनाया जाता है उसी परकार से प्राशी निकाल में कौमोदी महसो मनाया जाता था उसके बाद में अगला स्वाल है निती असलोका पार्ट से लिया गया है इसने बताया गया है कि निती असलोका पार्ट के अधार पर मुर्ख के लक्षनों को लिखे आकि नितियस लोका पार्थ में मुर्ख के कौन-कौन सेलक्षन भी अक्ट किये गए हैं आज भी कहानी पड़ेंगे तो आज से भी को मालू होगा कि नितियस लोका पार्थ में बताया गया है कि जो मुर्ख की हिर्दय वाला जो अधा मनुस्य बिना बुलाए किसी के पास चले जात है कोई उससे कुत पूर्श नहीं था नहीं किया जाता है उसो भी वह बहुत ही ज्यादा विश्वास करते ऐसे बिक्तियों को निच की सिरेनी अर्थात मुर्ख के स्रेणी में रखा जाता है उम्मिर है कि आज सभी समझे गए होंगे कि नितियसलों का पाठ में मुर्ख के लक्षनों को कैसे बताया गया है तो मुर्ख के लक्षनों को बताया गया है कि मुर्क हिर्दय वाला अधम मनुस्त बीना बुलाए भीतर चला आता है बीना पुछे कुछ बोलता है तथा अविश्वास्निय पूरुष पर भी बिश्वास करता है उसे कैसे बोलेंगे कुछे कैसा पूरुष बोलेंगे तो उसे हम मुर्क पूरुष बोलेंगे अगला जो स्वाल है राजा सांत्रू के दुख के क्या कारण थे आज से भी कलास सेमिन में ही पड़ सुके हैंगो महाराज सांत्रू के बारे में तो यह पे दिवर एक जगा था जहांके राजा थे उनकी एक बेटी थी इसका नाम था परम सुन्द्री कन्या को देखा ठीक है तो उनको उनसे मानिये तो प्यार हो गया था तो उसके पिता से बिवाह करने की एक्षा परकट की एक कौन तो महाराजा सांत्रू तो पिता इस सर्थ पे समत हुए कि यदि आपके विवाह के बाद सत्यवती का पूत्र ही राजा बनेगा देवदत्र के कारने राजा सांत्रू करन्या के पिता के सर्थ नहीं माने जिसके कारने वे सांत्रू दुखी थे आज सभी को मालम होगा कि महाराज जो सांतनों थे और यहाँ पे जो धीवर के जो राजा थे उनका जो बेटी का नाम था सत्यवती तो महाराज सांतनों चाहते थे कि उनकी जो बेटी सत्यवती है उनसे वो साधी करे लेकिन जो धीवर के जो राजा थे उननों एक सर्थ रखा कि ठीक है हम अपने बेटी के तो आप से साधी कर देंगे लेकिन मेरा एक सर्थ है कि मेरे बेटी से जो उत्पन पुत्र होगा वहीं आपके राज का अगला समराट बनेगा तो महराजар सांदों न सर्थ को मानने वाले नहीं थे शूकर उनको मालूं था कि भिस्म हमारे पास एक ऐसा पुरूष है जिसमें सारे राजा बनने के गुन मौजूद है तो यह चाहते थे कि आगे चल के जो राजा बनेंगे वो भीस्म बनेंगे ठीक है तो बाद में का हुआ कि भीस्म इस बात को तो जान गए कि हमारे पिता जी नाराज है किम नाराज है चुकि वो एक सत्यवती नम एक लड़की से साधी करना चाहते हैं लेकिन उसके पिता जो उसको मानने के मान नहीं रहे है तो उसी से में क्या हुआ कि भीस्म पितानमा ने तीनों लोकों को अपना साक्षी मान कर ये वसन देते हैं कि हम आगे आने वाले तक या सधियों तक हम साधी नहीं करेंगे क्यों नहीं करेंगे तो भाई नहीं हम साधी करेंगे नहीं हम से कोई कन्या पोत्र होगा नहीं हम यहां के राजा बनेंगे ठीक है यह चाहते थे कि अगर मेरे वज़ा से है मेरे पिता जे दुखी ना हो जिसे कारण महाराज सांतनों काफी ही दुखी थे तो हें दोस्तों वीडियो लंबी ना हो जिसकान मैं इस वीडियो को यहीं पींड करता हूँ उम्मिद है कि आज सभी को वीडियो पसंदा हो पसंदा हो तो वीडियो को लाइक करें पने दोस्ते में सेर करें ऐसे ही नए नए वीडियो पाने के लिए हमाँ सब्सक्राइब करना ना भूले है दोस्तों मैं मुक्रिबन सारी जल मिलूँगा अगले वीडियो में नए भी भी आई कोशन के साथ तब तक लिए वीडियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद